Hello everyone, circle of education welcomes you. हम वोकैब की सीरीज़ कर रहे हैं जिसमें हम टाइप्स ऑफ डॉक्टर पढ़ रहे हैं और उन रूट वर्ड से जो नए वर्ड बनते हैं हम उनको सीख रहे हैं। तो आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज हम पढ़ेंगे साइकोलॉजिस्ट के बारे में और इनसे रिलेटेड जो भी वर्ड हैं वो हम डिटेल में समझेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो साइकोलॉजिस्ट कौन से डॉक्टर होते हैं? जो कि आपके माइंड को हील करते हैं। मनोचिकित्सक इनको हिंदी में हम बोलते हैं। साइकी और लोगोस से मिलकर के ये वर्ड बना है। साइकी का मतलब होता है माइंड, स्पिरिट या फिर सोल। लोगोस का मतलब होता है स्टडी। तो ऐसा पर्सन, ऐसा डॉक्टर जो कि आपके माइंड को, आपके स्पिरिट को पढ़ करके आपके माइंड को हील कर सके, उसको हम बोलते हैं साइकोलॉजिस्ट। अब जो इसका अध्ययन कर रहे होते हैं, जो पढ़ रहे होते हैं इसके बारे में, उसको हम बोलते हैं साइकोलॉजी। साइकोलॉजी पढ़ के आप क्या बनते हैं? साइकोलॉजिस्ट। तो साइकोलॉजी क्या है? प्रैक्टिस है, अध्ययन है। नेक्स्ट वर्ड है साइकिक। साइकिक किसको बोला जाता है? ऐसा पर्सन जिसके अंदर छह सेंसेस काम करती हों। वैसे तो हमारे अंदर पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं, लेकिन ऐसा पर्सन जिसके सिक्स्थ सेंस हो उसको हम बोलते हैं साइकिक। नेक्स्ट वर्ड है साइकोपैथ। साइकोपैथ जो वर्ड है ये साइकी प्लस पैथोस से मिलकर के बना है। पैथोस का मतलब होता है सफरिंग, यानी ऐसा पर्सन जो कि इस बीमारी से सफ़र कर रहा हो, मनोरोगी इसको हम हिंदी में बोलते हैं। सो साइकोपैथ कौन होगा? A person who is suffering with mental and emotional disorder is called psychopath. Next word है साइकोसोमैटिक। अब साइकी का मतलब तो हम जान ही गए हैं, सोमैटिक यहाँ पे जो वर्ड है ये सोमास से मिलके बना है, जिसका मतलब होता है बॉडी। तो ये एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जो हमारी मेंटल डिसऑर्डर जो होती है वो अफेक्ट करती है आपकी बॉडी को। शुरुआत में क्या होता है, ये एक मेंटल डिसऑर्डर होता है, लेकिन धीरे धीरे अब ये क्या है, आपकी बॉडी पे इसका असर आपको दिखने लगेगा और इस असर को, इस बीमारी को हम कहेंगे साइकोसोमैटिक। इसके क्या सिम्टम्स होंगे, क्या लक्षण होंगे? तो ये आपकी बॉडी को अफेक्ट करेगा, जिसके कारण आपको हमेशा बहुत ज़्यादा नोजिया फील होगा, हेडेक रहेगा, पैरालिसिस भी थोड़ा बहुत फील होता है बॉडी में, एक्सेसिव यूरिनेशन देखने को मिलता है, बार बार आप पी के लिए जाते हैं। और कई बार हमको ये स्टूडेंट में भी देखने को मिलता है, जब एग्ज़ाम से पहले उनको एग्ज़ाम फीवर हो जाता है। तो वो होता क्या है, एक्चुअल में उनके माइंड में ही बहुत ज़्यादा स्ट्रेस चल रहा होता है और धीरे धीरे वो उनकी बॉडी पे हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट वर्ड है साइकोएनालिस्ट। साइकोएनालिस्ट कौन होते हैं? A person who is expert in human behaviour, यानी ह्यूमन बिहेवियर में जो एक्सपर्ट होते हैं उनको हम कहते हैं साइकोएनालिस्ट। और जो इसके बारे में पढ़ते हैं, अध्ययन करते हैं, उस स्टडी को हम कहते हैं साइको एनालिसिस। साइको एनालिसिस क्या है? स्टडी ऑफ ह्यूमन बिहेवियर। और जो इसको प्रैक्टिस करता है, एक्सपर्ट हो जाता है, उसको हम बोलते हैं साइको एनालिस्ट। नेक्स्ट वर्ड है साइकोजेनिक। अब ये जो जेनिक है ये जेनेसिस से बना है, जिसका मतलब होता है ओरिजिन। तो ये ऐसे पर्सन के लिए यूज़ होता है साइकोजेनिक वर्ड, जो पर्सन फील करता है खुद को बहुत ज़्यादा बीमार फील करता है और उसकी जो वजह होती है, जो रूट होती है वो माइंड होती है। मतलब माइंड से ही जो इंसान खुद को बीमार फील करने लग जाता है उसको हम बोलते हैं साइकोजेनिक। और इस बीमारी को जब ठीक किया जाता है तो साइकोथेरेपी के द्वारा किया जाता है। मन चिकित्सा इसको हम हिंदी में बोलते हैं। और इसको जो प्रैक्टिस करता है, यानी इस थेरेपी से जो आपको हील कर रहा है आपकी बीमारी को, आपके मन की बीमारी को, उसको हम बोलते हैं साइकोथेरेपिस्ट। इनके जो वर्ड्स हैं, जो स्पेलिंग है, ये आपको बहुत अच्छे से याद करनी है, इसलिए इसकी स्पेलिंग को मैंने बहुत ज़्यादा क्लियर लिखा है, स्पेस दे के लिखा है, क्योंकि स्पेलिंग मिस्टेक में कई बार ये वर्ड आ जाते हैं। तो साइकोथेरेपिस्ट को मजाक मजाक में कई बार मीम्स में यूज़ किया जाता है, फ़नी वे में। और इसकी स्पेलिंग कैसे दिखाई जाती है कि इसको टुकड़ों में लिखते हैं लोग, साइको फिर द फिर रेपिस्ट, जो कि बहुत ही गलत है, लेकिन याद करने के लिए आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.